मुख्यमत्री बजनलाल के द्वारा वशुंदरा राजे की एक और योजना पर वार बजनलाल सरकार का नया फर्मान कहीं ये फेसला उल्टा ना पड़ जाए इस फेसले से गुसा हो सकती है पूरु सेम वशुंदरा राजे तो दोस्तों सियासत में रीट चली आ रही है कि जब कोई ने सरकार बनती है तो पूरानी सरकार की योजनाओं को या तो बदल देती है या उनमें कुछ बदलाओ कर देती है लेकिन राज़स्तान में तो कुछ अलगी हो रहा है यहाँ जब वशुंदरा राजे शत्ता में आई थी तब एक योजनाल आई थी अब उसमें बदलाओ किया गया जिससे वशुंदरा राजे को गुसा आए गही क्योंकि ये बदलाओ ऐसा है जिससे जनता नाराज हो सकती है राजस्तान के मुक्यमंद्री बजनलाल सर्मा आजकल 190 मोड में है क्योंकि इस बार चुनाओ में बज़ेपी का परफोमेंस को अच्छा नहीं रहा इंडिया गटबंदर के सामने बज़ेपी टिक नहीं पाई जिससे बजनलाल सर्मा फेसले पे फेसले ले रहे है जिससे OPS को लेकर भी सरकार बड़ा फेसला ले सकती है इसको बंद करने का फेसला लिया जा सकता है एसी कबर है कि बज़ट सर्तर में इस पर चर्चा हो सकती है इसी बीज राजस्तान में 16 जून को एक बेटक में बड़ा फैसला लिया गया ये फैसला वशुंदर राजी द्वारा चलाएगे अन्नपूर्णा रसोई योजना को लेकर किया गया है इस योजना की सुरुवात वशुंदर राजी के कारेकाली में हुई थी वशुंदर राजी की सरकार जाने के बाद असोगलूत के सरकार ने उसका नाम बदल दिया और इंद्रगंदी रसोई योजना नाम रख दिया था लेकिन साल 2023 के चुनाव में बिजीपी को एक बार फिर बहुबंद मिला तो इस योजना का नाम बदल कर अनपूर्णा रसोई योजना कर दिया गया यहां तक के सरकार ने इस साल जनौरी में बोजन की थाली में खाने में सुदार करने के निदेश दी थे यहां तक की खाने के कुछ मात्रा भी बढ़ाई थी लेकिन अब यह कहा जा रहा है कि एक वेक्ति को एक बार ही खाना मिलेगा तो चलिए आपको बता देता हूँ पहले की योजना में क्या नियम थे और इस बार की योजना में क्या नियम है अन्पूर्णा रसोई योजना की अंतरगत थाली में 300 ग्राम चापती, 100 ग्राम दाल, 100 ग्राम मिलेट्स, किचडी और आचार परोशा जाता है जिसके लिए लोगों से 8 रुपे ले जाते हैं वही योजना पर सरकार के तरब से 22 रुपे का अनुदान दिया जाता है राजस्तान की स्वायत सासन विवाग ने इस योजना को लेकर नए आदेश जारी कर दिया है आदेश में लिखा है पहले लाबार्ति की जरुद के एसाब से 2 कूपन राचे प्राप्त कर 2 थाली 1 पलस 1 बोजन दिये जाने का प्रावदान था हाला कि योजना में संसो दन कर बोजन की मातरा में बडोतरी करके थाली के वजन 600 ग्राम कर दिया गया ऐसे में अब लाबार्ति को एक समय में बोजन के लिए एक ही कूपन दिया जा सकेगा मतलब पहले की तरह एक लोग दो कूपन लेकर दो थाली नहीं ले सकेंगे इस पैसले के बाद ये कहा जा रहा है कि इससे जनता पर भी असर पड़ेगा इसके शाथ ही वशूंदर राजी भी इस पर अपने पत्करिया दे सकती है क्योंकि ये योजना वशूंदर राजी के कारकाले में सुरू उइ थी जब इस योजना की सुरुवात हुई थी तो वशुंदर राजे लोगों के साथ खाना खाते हुए भी दिखाई दी थी और खाना खिलाते हुए कि तस्वीर भी सोशल मेडिया पर वायरेल हो रही थी अब ऐसे में जब बजलाल सर्मा ने इस योजना में बदलाव किया है तो देखना होगा कि राजस्तान की जनता पर इसका क्या असर पड़ता है आज की ये खबर आपको कैसे लिगी कमेंट में जुरूर बताना